Hi friend, welcome to my channel SK Sonu Tech World. Friend, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे अब राशन कार्ड बनवाने के लिए आपको दर दर भटकने की ज़रूरत नहीं है। आपके पास कुछ डॉक्यूमेंट रहेगा, उससे ही आपका चुटकियों में बन जाएगा राशन कार्ड। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि आखिर कैसे राशन कार्ड बनेगा और कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लग सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करेंगे। उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी को दबाएं ताकि आने वाली हर एक वीडियो आपको सबसे पहले मिले। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब राशन कार्ड बनवाने के लिए नहीं है दर दर भटकने की ज़रूरत, इन डॉक्यूमेंट्स के साथ मिनटों में हो जाएगा आपका काम। चलिए अब देखते हैं कि आखिर कौन-कौन सा आपको डॉक्यूमेंट लगने वाला है और कैसे बनेगा। देखिए फ्रेंड, आप ऊपर देख चुके हैं, सरकार देश में गरीबों तक राशन पहुंचाने की हर संभव कोशिश कर रही है। इसी को देखते हुए सरकार ने पिछले साल देश में वन नेशन वन कार्ड की व्यवस्था को लागू कर दिया है, यानी कि एक देश एक राशन कार्ड लागू कर दिया है। इस योजना के लागू होने के बाद किसी भी राज्य का व्यक्ति पूरे देश में कहीं भी सस्ते दामों में राशन ले सकता है। इस सिस्टम के आने के बाद लोगों के लिए राशन कार्ड का होना और भी ज़रूरी हो गया है। अगर आपके पास कब अभी तक राशन कार्ड नहीं है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप घर बैठे अपने स्मार्टफोन से ही ऑनलाइन राशन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कि आखिर इसके लिए क्या करना पड़ेगा। इसके लिए सभी राज्यों ने अपनी ओर से एक वेबसाइट बनाई है। आप जिस भी स्टेट के रहने वाले हैं वहां की वेबसाइट पर जाइए और राशन कार्ड के लिए अप्लाई कर दीजिए। चलिए अब जानते हैं कौन अप्लाई कर सकता है राशन कार्ड के लिए। वह व्यक्ति जो भारत का नागरिक है वह राशन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकता है। 18 साल से कम उम्र के बच्चों का नाम पेरेंट्स के राशन कार्ड में शामिल किया जाता है। हालांकि 18 साल के ऊपर वाले अपने अलग राशन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब देखते हैं कि कैसे आखिर इसको ऑनलाइन करना होगा। राशन कार्ड बनवाने के लिए सबसे पहले अपने राज्य की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना होगा। अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं तो आप यहां देख सकते हैं F C S I U P I government dot in, इस पर जाकर आप लोग इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप फॉर्म को डाउनलोड कर पाएंगे। चलिए वहीं बिहार के लिए भी आप लोग देख सकते हैं, यहाँ बिहार के लिए भी दिया हुआ है हिंदी योजना डॉट इन, इस पर जाकर आप लोग अपने फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। महाराष्ट्र के आवेदक के लिए आप यहाँ देख सकते हैं दिया हुआ है, इसका भी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसके बाद apply online for ration card पर क्लिक करें। राशन कार्ड बनवाने के लिए आईडी प्रूफ के तौर पर आपको Aadhaar card, voter ID, passport, health card, driving licence आदि दिया जा सकता है। राशन कार्ड के लिए आवेदन शुल्क मात्र पाँच रुपये से लेकर पैंतालीस रुपये तक है। आवेदन भरने के बाद शुल्क जमा करें और एप्लीकेशन सबमिट कर दें। फील्ड वेरिफिकेशन होने के बाद आपका जो है राशन कार्ड बन जाएगा। तो फ्रेंड, ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।